दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। दोस्तों मैं आपसे लगातार बात करता हूं हरियाणा और देश के कुछ पॉलिटिकल मुद्दों को लेकर। ज़्यादातर मैं आपके साथ चर्चा में रहा करता हूं राजनीति की बातों को लेकर, लेकिन इस वीडियो में मैं आपसे बात करने चला हूं एक ऐसे मुद्दे को लेकर जो आम जनता और पुलिस से जुड़ा हुआ है। और मैं आपसे बात करूंगा इस वीडियो के अंदर खासकर Faridabad Police की। एनसीआर क्षेत्र यानी कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में आने वाला faridabad और Faridabad Police की लगातार पिछले कुछ दिनों की ऐसी घटनाएं और खासकर एक ऐसी घटना जो आज मैंने सोशल मीडिया पर पढ़ी और दो दिन पुरानी वो बात थी, दो दिन पुराना वाकया था, जिसको लगा कि जिसको पढ़ने के बाद लगा कि आपसे बात तो करनी चाहिए और कोशिश होनी चाहिए कि हमारी ये बात Faridabad Police के जो हुक्मरान हैं, faridabad के सीपी हैं, बड़े अधिकारी हैं, उनके कान तक भी जरूर पहुंचे। हालांकि जो शासन और प्रशासन होता है, जो सरकार में बैठे लोग होते हैं, उनके पास अपनी बात पहुंचाना आजकल जो बन चुका है चलन, वो ये है कि नक्कार खाने में तूती के समान होता है कि आपकी आवाज़ वहां तक पहुंचेगी भी या नहीं। आपसे जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि दो घटनाएं हैं faridabad की, और एक घटना तो ऐसी है कि जो हर आम खास से जुड़ी हुई है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटियों का मामला, ये सब कुछ कहने को तो सरकार की प्राथमिकता पे है। महिलाओं के विरुद्ध जो अपराध होते हैं कहने को तो सरकार की प्राथमिकता पे है, प्रशासन की, शासन की, पुलिस की प्राथमिकता पे है और होना भी चाहिए। लेकिन मामला कुछ ऐसा है कि faridabad का ballabhgarh और ballabhgarh का थाना क्षेत्र है छांयसा। छांयसा थाना क्षेत्र के एक गांव में एक किशोरी के साथ दुष्कर्म होता है। एक किशोरी है, उसी गांव के लोग उसको बहला फुसलाकर बरगलाकर कैसे भी करके अपने घर बुला लेता है एक युवक उसको, और उस किशोरी के साथ में रेप किया जाता है। किशोरी के साथ रेप करने के बाद में फिर उस परिवार के तीन जो लोग हैं उनके खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज हुआ है। वो छेड़छाड़ करते हैं। किशोरी के परिवारजनों को पता चलती है बात के बारे में, घटना के बारे में। किशोरी के परिवारजन जाते भी हैं शिकायत करने के लिए, क्योंकि एक ही गांव का मसला है। और जो किशोरी के साथ जो दुष्कर्म किया जाता है वो जो आरोपी है, जो उसी गांव का है, छांयसा थाना क्षेत्र के गांव का, और उसके साथ में उसके मामा का लड़का है, मतलब तीन लोग टोटल जिनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है। एक तारीख की एक जुलाई की घटना है। दो जुलाई को पुलिस एफआईआर दर्ज करती है और थाना छांयसा से वो मामला पहुंचता है फिर ballabhgarh महिला थाने में जांच के लिए।
दो तारीख से और 9 जुलाई तक कोई उसमें एक्शन नहीं होता। किशोरी का चिकित्सा परीक्षण हो जाता है, पुलिस की एफआईआर हो जाती है, लेकिन एक्शन पुलिस नहीं लेती, कोई एक्शन नहीं होता पुलिस का। किशोरी का पिता, आरोप ये लगता है और बात ये सामने आती है कि किशोरी के पिता को उस आरोपी, जो आरोपी परिवार है, वो उनको ताने मारता है, छेड़ता है और उस पर अभद्र टिप्पणियां करता है। कहा यह जाता है कि वो उस सारी बात से परेशान हो जाता है वो किशोरी का पिता, और किशोरी का पिता सुसाइड का अटेम्प्ट करता है, यानी कि आत्महत्या का प्रयास करता है, फांसी का फंदे पर वो झूल जाता है। किशोरी की माँ देख लेती है और समय रहते उनको उस फंदे से उतार लिया जाता है। उतार करके उनको इलाज के लिए भेज दिया जाता है। faridabad के ईएसआई जो तीन नंबर में जो बड़ा अस्पताल है, उसमें आज भी वो किशोरी का पिता उपचाराधीन है। बड़ी बात यह है कि जब किशोरी का पिता सुसाइड का अटेम्प्ट कर लेता है, आत्महत्या का प्रयास करता है, तो उसके बाद पुलिस की आंख भी खुल जाती है। पुलिस दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लेती है। आज पुलिस का दावा है कि दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। बाकायदा जो पुलिस के प्रवक्ता हैं, पुलिस के पीआरओ हैं, उसका एक प्रेस नोट जारी करते हैं और प्रेस नोट हालांकि वो कहीं इस घटना का उल्लेख नहीं करते। पुलिस के पीआरओ साहब इस घटना का उल्लेख नहीं करते कि उस किशोरी के पिता ने अटेम्प्ट टू सुसाइड किया, और अटेम्प्ट टू सुसाइड इसलिए किया क्योंकि उसको कहीं प्रताड़ित किया जा रहा था। अगर एक ही गांव की घटना है तो कोई बड़ी बात है भी नहीं, और अगर जो आरोपी है, पॉसिबल है कि वो आरोपी जरूर दबंग प्रवृत्ति के होंगे, जरूर उनका कहीं ना कहीं बड़ा ऊंचा प्रभाव भी जरूर होगा, और जिस किशोरी के साथ में, जिस परिवार के साथ वो घटना हुई, हो सकता है वो पीड़ित हो, शोषित हो। पीड़ित शोषित तो वैसे ही हो गया, लेकिन संभवतः ऐसा भी हो सकता है कि वो आर्थिक रूप से या सामाजिक रूप से कहीं पिछड़ा हो, और उन पर इस प्रकार की घटनाएं गांवों में खासकर सुनने को कई बार मिलती भी हैं कि जब इस प्रकार की वारदात होती हैं तो उनको प्रताड़ित भी किया जाता है, उनको शोषित भी किया जाता है, उन पर ताने भी मारे जाते हैं। और ये किशोरी के पिता जिसने आत्महत्या का प्रयास किया, इसमें किशोरी की माँ और किशोरी का चाचा जो बयान दे रहे हैं, जो कह रहे हैं, ये बात सामने आ रही है कि किशोरी के पिता को प्रताड़ित किया गया। एक तो उसके साथ वैसे ही बड़ी घटना कि उनकी बेटी का, उनकी बेटी के साथ में जो उनकी नाबालिग बेटी है उसके साथ दुष्कर्म हो गया। दुष्कर्म के आरोपी खुले घूम रहे हैं, उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, कार्रवाई नहीं हुई। और उसके बाद में तीसरी बात ये, अगर वाकई किसी ने ताने मारे तो फिर तो इसको ये माना जाएगा कि आत्महत्या के लिए उकसाया गया उनको।
खैर, पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। दो आरोपी अब पुलिस की कस्टडी में हैं और जो ballabhgarh की महिला थाना एसएचओ हैं वो कह रही हैं कि जल्दी ही औरों को भी गिरफ्तार किया जाएगा, तीसरे को भी। मेरा बड़ा सवाल दोस्तों यहां पर यह है कि आखिर पुलिस की यह कार्रवाई लचर क्यों थी? पुलिस ने इस मामले में एक्शन क्यों नहीं लिया? और क्या पुलिस इंतजार कर रही थी कि किशोरी का पिता सुसाइड का अटेम्प्ट करे तो उसके बाद हम जागें? यानी कि जो उनकी कुम्भकर्णी नींद थी वो तब खुलनी थी जब उस परिवार के अंदर एक और हादसा हो जाए। ये बहुत बड़ी बातें हैं दोस्तों। और मैंने आपसे कहा कि ये सब कुछ नंबर एक तो एनसीआर और एनसीआर का faridabad, और वहां पर इस प्रकार की अगर घटना होती है और उसमें एक्शन अगर नहीं होता तो फिर जिम्मेदार कौन माना जाए उसके लिए? और आखिर कैसे एकदम पुलिस की तंद्रा खुल जाती है, तंद्रा पुलिस की नींद जाग जाती है जब उस किशोरी का पिता सुसाइड का, आत्महत्या का प्रयास कर लेता है। शायद अभी उनकी जान बच जाए या आगे जो भी हो, लेकिन यह जरूर है कि पुलिस की नींद तब क्यों खुलती है, पहले पुलिस की नींद क्यों नहीं खुलती? और एक घटना और मैं आपको जोड़ दूं आपको इसके साथ साथ, इससे पहले की एक और घटना है, एक युवक की पुलिस कस्टडी में मौत हो जाती है। एक युवक की पुलिस कस्टडी में मौत हो जाती है और उसके पीछे कारण यह होता है, युवक जिसकी मौत होती है वो दलित समाज से है। कारण यह है उसके पीछे कि दो युवकों का कुछ पैसे को लेकर लेन देन था और दोनों युवकों में आपस में एक faridabad के मॉल के अंदर चाकूबाजी की घटना हो गई। हालांकि हम इस घटना की किसी भी प्रकार से ना तो इसको हम बढ़ावा देने की बात करेंगे क्योंकि ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए, और ना ही हम इसकी तायीद करेंगे, और इसके अंदर कानून को अपना काम करना चाहिए था, हम इससे भी बिल्कुल सहमत हैं। एक पक्ष को पुलिस, जिस पक्ष का नाम अमित है, उसको पुलिस, जो परिवारजनों ने कहा कि अस्पताल से ही ले लेती है हिरासत में। एक पहले थाने में लिया जाता है, थाने से उनको सीआईए में लिया जाता है, क्राइम ब्रांच में। युवक की वहां पर संदेहास्पद हालात में मौत हो जाती है। परिवार के लोग तो कहते हैं कि पुलिस ने जो टॉर्चर किया उस टॉर्चर की वजह से, चोटों की वजह से मौत हुई, लेकिन पुलिस कहती है कि उसने सुसाइड कर लिया, कंबल का कोई रस्सी बना करके या कंबल से कोई फंदा बना करके। हम पुलिस की बात भी मान लेते हैं और परिवारजनों की बात भी मान लेते हैं, लेकिन आईपीसी यानी कि जो बीएनएस बन गई है, भारतीय न्याय न्याय संहिता, उसके अंदर सबसे ज़रूरी तो ये है कि अगर किसी के साथ कोई घटना है और कोई पुलिस को कंप्लेंट की जा रही है तो फिर उस पर एक्शन हो जाना चाहिए। युवक का शव तीन दिन तक मोर्चरी में पड़ा रह जाता है।
कल जब युवक के समर्थ जो मृतक है, जिसका कि पुलिस कस्टडी में जिनकी की मौत हो जाती है, जब उनके परिवार के लोग और चंद्रशेखर आज़ाद की जो पार्टी है, भीम आर्मी जिसको कहते हैं, जब भीम आर्मी के लोग सीपी कार्यालय पर प्रदर्शन करते हैं, नारेबाजी होती है, जुलूस होता है, तो उसके बाद फिर पुलिस की तंद्रा जागती है। तीन दिन तक एक शव मोर्चरी में पड़ा रह जाता है और वो शव जो अननोन नहीं है, नामालूम शव नहीं है, शव की शिनाख्त हो चुकी है। और अगर माने तो शव को, अगर शव पड़ा रह जाता है तो उसको ये माना जाता है। हालांकि अभी पिछले दिनों सरकार ने भी कहा कि इसको शव की दुर्गति माना जाएगा, क्योंकि सनातन के अंदर हो या कोई भी धर्म हो, उसके अंदर मृतक का समय के साथ में अंतिम संस्कार जो विधि विधान होते हैं उनके साथ उसका होना चाहिए। ये हमारी संस्कृति कहती है, ये हमारा धर्म कहता है, ये सनातन संस्कृति भी कहती है। और तमाम, मैंने कहा किसी भी रिलीजन में हो, उनकी जैसी जैसी उनकी पद्धति है, जैसा जैसा उनके अंदर मृतक का अंतिम संस्कार का जो भी कार्य क्रियाक्रम होता है उसके हिसाब से किया जाता है। लेकिन यहाँ तीन दिन तक एक शव पड़ा रह जाता है और कल जब प्रदर्शन होता है, जलसा जुलूस होता है, तो उसके बाद में faridabad के पुलिस आयुक्त के आदेश के बाद में एफआईआर होती है दो थानों की पुलिस पर, जांच होगी। तो आखिर इस मामले को भी पहले क्यों नहीं निपटाया गया? और यही मेरा सवाल था कि आखिर पुलिस की जो कार्यप्रणाली है ये क्यों किंग कर्तव्य विमूढ़ हो जाती है? अगर ऐसी कोई घटनाएं होती हैं तो आखिर क्यों नहीं समय रहते उस पर एक्शन ले लिया जाता? अगर युवक की पुलिस कस्टडी में मौत होती है तो पुलिस की लापरवाही तो उसमें वैसे ही सामने आ गई। अगर फांसी का फंदा लगा करके भी युवक ने खुदकुशी भी कर ली हो तो फिर भी तो जिम्मेदारी पुलिस की बनती है, क्योंकि वो पुलिस कस्टडी में था। और पुलिस कस्टडी में अगर वो सुरक्षित नहीं था तो फिर पुलिस क्या कर रही थी? और अगर पुलिस की कहीं मारपीट से उसकी किसी और प्रकार से, हालांकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद में और उसके बाद जो जैसा भी होगा बिसरा जाएगा, जो भी आएगा, जो भी रिपोर्ट उसकी आएगी, हम तो बिल्कुल पुलिस की बात मान रहे हैं कि अगर वो उसने सुसाइड भी किया तो भी जिम्मेदारी उसके अंदर किसी की थी, तो उसमें एक्शन क्यों नहीं साथ साथ होता? आखिर क्यों पुलिस इंतजार करती रहती है? अगर रेप का कोई मामला हो, दुष्कर्म का कोई मामला हो, तो पुलिस ये इंतजार करती रहती है कि एक और घटना हो जाए तो फिर जागेंगे, फिर एक्शन लेंगे। और अगर पुलिस कस्टडी में कोई डेथ हो जाए, कस्टोडियल डेथ हो जाती है किसी की, पुलिस कस्टडी में किसी भी तरीके से किसी की मौत हो जाती है, तो आखिर क्यों नहीं उसको विधि के हिसाब से, कानून के हिसाब से तुरंत एक्शन ले लिया जाता? यह आपके सामने मैं सवाल छोड़ रहा हूं कि एनसीआर की पुलिस, खासकर आजकल आप देखें तो हरियाणा पूरी तरह से दहल रहा है, बदमाशों के आतंक से हरियाणा आप माने कि मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी को आज हरियाणा के डीजीपी यानी कि पुलिस महानिदेशक से कहना पड़ा कि आठ दिन के अंदर अंदर कंट्रोल करो, जहां देखो तहां हांसी के अंदर व्यापारी को गोली मारकर हत्या कर दी गई। उससे पहले एक दिन पहले वो जिसके व्यापारी की हत्या हुई वो जननायक जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है सैनी। उससे एक दिन पहले महिंद्रा के शोरूम पर इनेलो के नेता के साथ वारदात हुई। आज भी मैं पलवल पुलिस अधीक्षक कार्यालय में था तो वहां पर पलवल के अंदर जो कुछ व्यापारी वहां पहुंचे हुए थे और वो बदमाशों की जो रंगदारी मांगने वाले बदमाश हैं उनकी धमकियों से, उनके मैसेज से परेशान हैं। यानी कि पूरे हरियाणा में स्थिति और मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी डीजीपी से कह रहे हैं, इस सब को देखते हुए अगर पुलिस इस प्रकार के घटनाक्रम पर एक्शन समय से नहीं लेती तो फिर सवाल तो उठेंगे, सवाल तो उठेंगे। आपको क्या लगता है कि क्या पुलिस कई घटनाओं को या कई मामलों में लचर कंडीशन में रहती है? आपको क्या लगता है कि कई घटनाओं को पुलिस तुरंत संज्ञान से अगर उनको समझ ले तो फिर कोई बड़ी घटनाएं ना हो? और आपको क्या लगता है कि क्या इस प्रकार की घटनाएं समाज के लिए ठीक हो सकती हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।